नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, आज देश भर से कई बड़ी BREAKING NEWS आ रही है, जिनमें बड़ी खबर है बिहार से। जी दोस्तों, बिहार के आरा में पथराव के बाद जान बचाकर भागे कन्हैया कुमार। काफिले के अंदर शामिल वाहनों से कई लोग कुचले गए तो कन्हैया कुमार को कराया गया अस्पताल में भर्ती। जी दोस्तों, दूसरी बड़ी खबर आ रही है चेन्नई से। चेन्नई के अंदर नागरिकता संशोधन बिल और एनआरसी के खिलाफ भारी विरोध प्रदर्शन। जबकि तीसरी बड़ी खबर के अंदर आपको बताएँगे कि पुलवामा के शहीद की पत्नी बेच रही है सब्जी, सामने आई तस्वीर तो मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को दिए मदद के निर्देश। जी दोस्तों, आपको पूरी खबर बताएँगे। उससे पहले दोस्तों, अगर आप देश के अंदर निष्पक्ष पत्रकारिता का समर्थन करते हो तो इस वीडियो को लाइक करें और लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे देश के अंदर हमारे जैसे पत्रकार जो निष्पक्ष पत्रकारिता करते हैं उनका मनोबल बढ़े और वो जनता की आवाज़ बन सके। आज की पहली बड़ी खबर है बिहार से। जी दोस्तों, बिहार सरकार की सुरक्षा व्यवस्था की एक बार फिर से उड़ी धज्जियां। बिहार के आरा में पथराव के बाद जान बचाकर भागे कन्हैया कुमार। जी दोस्तों, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के नेता कन्हैया कुमार के ऊपर एक बार फिर पथराव हुआ है और यह पथराव बक्सर से आरा जाने के दौरान हुआ है और बताया गया है कि स्थिति इतनी गंभीर हो गई थी कि कन्हैया कुमार को जान बचाकर भागना पड़ा। कन्हैया कुमार के काफिले से कई बाइक सवार भी जख्मी हो गए और मौके पर पहुँची पुलिस। और इससे पहले आज ही बक्सर के अंदर कन्हैया कुमार को काले झंडे दिखाए गए थे। कन्हैया कुमार की जनगण मन यात्रा के दौरान आज बक्सर व आरा के अंदर कार्यक्रम निर्धारित था और इसी क्रम में वे बक्सर के अंदर सभा को संबोधित करके आरा जा रहे थे और आरा के रमाना मैदान के अंदर उनका कार्यक्रम होने वाला था और आरा बक्सर हाईवे के ऊपर बाइक सवार लोगों ने पथराव किया, जिससे भिड़त के अंदर बाइक सवार लोगों को चोट आ गई और इससे स्थानीय लोग आक्रोशित हो गए और इनके अंदर कन्हैया कुमार भी घायल हो गए और स्थिति ऐसी बन गई थी कि कन्हैया कुमार को वहां से जान बचाकर भागना पड़ा, अन्यथा वहां पर स्थिति और भी गंभीर हो सकती थी। आपको बता दें दोस्तों कि बिहार के अंदर चंपारण से शुरू हुई जनगण मन यात्रा कन्हैया कुमार के नेतृत्व में बिहार के सभी जिलों के अंदर की जा रही है। यह मुख्य रूप से यात्रा नागरिकता संशोधन बिल के खिलाफ की जा रही है, जिनके अंदर इनकी मांग है कि भारत सरकार नागरिकता संशोधन बिल को वापस ले। जब तक मोदी सरकार इस बिल को वापस नहीं लेगी तब तक बिहार के अंदर विरोध प्रदर्शन जारी रहेगा। वहीं पर आपको बता दें दोस्तों कि ये बड़ी खामी बार बार देखने को मिल रही है कन्हैया कुमार की रैली के दौरान बिहार सरकार और बिहार प्रशासन को, इसलिए इनके ऊपर आठवीं बार ये पथराव हुआ है।
आज की अगली बड़ी खबर आ रही है झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लेकर। जी दोस्तों, हेमंत सोरेन ने किया सराहनीय काम, हमारे चैनल की तरफ से भी उनको सैल्यूट। जी दोस्तों, पुलवामा के शहीद की पत्नी बेच रही है सब्जी, सामने आई तस्वीर तो मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को दिए मदद के निर्देश। जी दोस्तों, 14 फरवरी 2020 को पुलवामा की पहली बरसी थी और इस हमले में देश के 40 जवान शहीद हुए थे, लेकिन एक वर्ष बाद भी सीआरपीएफ के शहीद जवानों के परिवारजनों को कोई मदद नहीं पहुंची है। झारखंड के गुमला जिले के शहीद जवान विजय सोरेन के परिवार वाले भी सरकारी मदद का इंतजार कर रहे हैं और शुक्रवार को बरसी के दिन सोशल मीडिया पर शहीद की पत्नी की एक तस्वीर वायरल हुई, जिसमें वह सड़क के किनारे बैठकर सब्जी बेच रही है। इसके बाद एक यूजर ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को टैग करके ट्विटर पर मदद की गुहार लगाई, जिससे मुख्यमंत्री ने तुरंत जिला अधिकारी को मदद के आदेश दिए और उन्होंने लिखा कि शहीद देश की धरोहर है और उन्होंने बहुत ही सराहनीय काम किया, जिससे देश की एक शहीद की पत्नी को एक सरकारी मदद मिल सकेगी। आज की अगली बड़ी खबर है चेन्नई से। जी दोस्तों, चेन्नई के अंदर संशोधित नागरिकता कानून एनआरसी का भारी विरोध, प्रदर्शनकारियों के ऊपर पुलिस ने किया लाठीचार्ज। जी दोस्तों, संशोधित नागरिकता कानून एनआरसी और एनपीआर को लेकर देश के अंदर कई जगह पर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं और इसी कड़ी में चेन्नई में विरोध प्रदर्शन कर रहे लोगों के ऊपर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। वह बड़ी संख्या में लोगों को हिरासत में लिया, लेकिन बाद में उन्हें रिहा कर दिया गया। वाशरमैनपेट इलाके के अंदर हजारों लोग संशोधित नागरिकता कानून एनआरसी और एनपीआर के खिलाफ जमा हुए थे, परंतु मामला तब बड़ा हो गया जब पुलिस ने लोगों के ऊपर जबरन हटाने की कोशिश की। इसके बाद प्रदर्शनकारी और पुलिस आपस में भिड़ गए और पुलिस ने लाठीचार्ज किया और बाद में कुछ लोगों को हिरासत में लिया। वहीं पर चेन्नई पुलिस का कहना है कि उन प्रदर्शनकारियों ने हमारे चार पुलिसकर्मियों को पकड़कर धुनाई कर दी थी, जिससे एक महिला डिप्टी कमिश्नर, दो महिला अधिकारी व एक इंस्पेक्टर शामिल थे। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको बता दें कि देश भर के अंदर संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ भारी विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं।